उत्पत्ति प्रकरण खंड तीन अध्याय उनतीस। इस अनंत चैतन्य के मूल स्वरूप के कारण ये सभी ब्रह्मांड, जीव और रूप उद्भवित होते रहते हैं और फिर से उद्भवित होते हैं और अपनी ही चिंताबल से शांति की स्थिति में वापस आते हैं। यह सब बच्चे के स्वतंत्र खेल की तरह होता है। उन अनगिनत ब्रह्मांडों में, हे राम, कुछ में सिर्फ पौधे होते हैं, कुछ में ब्रह्मा, विष्णु, रुद्र और अन्य देवताएं प्रमुख देवता होती हैं, और कुछ में कोई नहीं होती है, कुछ में सिर्फ पशु और पक्षी होते हैं, कुछ में सिर्फ सागर होता है, कुछ कठोर पत्थर होते हैं, कुछ में कीटों से भरे होते हैं, कुछ में घने अंधकार से युक्त होते हैं, कुछ में देवताएं निवास करती हैं, कुछ सदैव प्रकाशित होते हैं, कुछ अवसान की ओर ले जाने वाले लगते हैं, कुछ विनाश की ओर गिर रहे लगते हैं। चैतन्य जहां भी हमेशा हर जगह मौजूद है, वहां हमेशा हर जगह के लिए ये ब्रह्मांडों की उत्पत्ति और प्रलय भी चलते रहते हैं। ये सभी एक रहस्यपूर्ण सर्वव्यापी शक्ति द्वारा एकत्रित हैं। राम, सब कुछ एक अनंत चैतन्य में मौजूद है, सब कुछ उसी से उत्पन्न होता है, वही सब कुछ है। स्थिति प्रकरण खंड चार अध्याय सैंतालीस। ओ राम, पहले अनगिनत ब्रह्मा, शिव, इंद्र और नारायण हो चुके हैं। हालांकि इन देवताओं की रचनाएं माया की तिलमिलाहट थीं। ये रचनाएं कभी ब्रह्मा से, कभी शिव से, कभी नारायण से या मुनियों से जुड़ी जाती थीं। फिर सोमे कभी ब्रह्मा के एक कमल से उत्पन्न हुआ, कभी वह जल से, कभी एक अंडे से, कभी आकाश से उठा। कुछ ब्रह्मांडों में ब्रह्मा सर्वोपरि देवता होता है, कुछ में सूर्य, इंद्र, नारायण या शिव होते हैं। कुछ ब्रह्मांडों में पौधों से भरी पृथ्वी होती है, कुछ में लोग या पहाड़ होते हैं। कहीं पृथ्वी मिट्टी या मिट्टी की होती है, कहीं चट्टानें या सोने या तांबे होती हैं। सूर्य की किरणों की गिनती की जा सकती है, लेकिन उन अनगिनत ब्रह्मांडों की गिनती करना असंभव है जो मौजूद हैं। निर्वाण प्रकरण खंड छह अध्याय अट्ठावन और उनसठ। इस अध्याय में जो मुक्ति के बारे में है, उसमें महर्षि योगवशिष्ठ अपने अनुभव के बारे में बताते हैं कि वहने बहुत सारे वास्तविकताओं को देखते थे। मैंने और अध्ययन करने का निर्णय लिया। मैंने फिर से समाधि में प्रवेश करने का निर्णय लिया। मैंने मन और इंद्रियों को शांत कर दिया। मैं अनंत चैतन्य में मिला गया। मैंने उस चैतन्य में छायावादी रूप से अनगिनत ब्रह्मांडों का प्रतिबिंब देखा। मैं कहीं भी जा सकता था और हर चीज को देख सकता था।
मैंने अनगिनत रचनाएँ देखी, हालाँकि वे एक दूसरे के अस्तित्व के बारे में नहीं जानती थीं। कुछ निर्मित हो रहे थे, कुछ नष्ट हो रहे थे, सभी में पाँच से छत्तीस वायुमंडलों तक के रक्षक माहौल थे। प्रत्येक में अलग अलग तत्व होते थे, उनमें अलग अलग प्रकार के जीव थे, विकास के अलग अलग चरणों में अलग अलग स्वभाव और संस्कृति के साथ कुछ में अन्य ब्रह्मांड होते थे, कुछ में ऐसे प्राणी थे जिनकी अस्तित्व को आप संभवतः मानने के लिए विश्वास नहीं होगा, कुछ में अप्रत्याशित प्राकृतिक क्रम होता है और कुछ में पूर्ण अव्यवस्था होती है, कुछ में कोई प्रकाश नहीं होता है और इसलिए कोई समय संवेदन नहीं होता है। ये सभी केवल एक अखंड अनंत चैतन्य के फल हैं। इनकी उत्पत्ति और विलय कैसे और कब हुई, इसे कहना असंभव है, लेकिन यह तय है कि ये अज्ञान की रचनाएँ हैं। इस रचना में सूर्यमंडल और मच्छों के रूप में बहुत सारी देवताएँ होती हैं। चाहे कोई इन ब्रह्मांडों को सर्वोच्च रचिता की रचना के रूप में माने या फर्जी धारणाएँ माने, यह निश्चित है कि वास्तव में वे अनंत चैतन्य हैं, जो उससे अलग नहीं और उसके आपात वाक्यों में असंख्य ब्रह्मांडों की तरह आराम से रहते हैं। ऐसा ही मैंने ये सभी अनंत रचनाएँ देखी। अगले अध्याय अध्याय साठ में भी उससे आगे जाते हैं। तब मैंने अनेक ब्रह्मांडों को देखा और इनकी विविधता ने मेरी जिज्ञासा जगाई। मैं और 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 घूमने का मन बहुत कर रहा था, विचार करते करते कि सृजन की बहुमान्यता देखनी है। कुछ समय बाद मैं उस धोखे को छोड़ दिया, जानते हुए कि यह मोह है और अनंत चैतन्य में स्थित रहा। तत्काल सभी भेदभाव की इस दृष्टि से मेरी दृष्टि से भी विभिन्नता मिट गई। तत्काल केवल शुद्ध चैतन्य रह गया, कुछ नहीं। यही सत्य है, अन्य सब ख्याल, भावना, मोह या भ्रामक अनुभव हैं। क्योंकि पूरी रचना इस अज्ञान या मोह से घिरी हुई है, इसलिए किसी एक रचना या एक ब्रह्मांड या एक दुनिया के निवासियों को दूसरे की अस्तित्व के बारे में तक ज्ञात नहीं होता। ये विभिन्न विश्व एक दूसरे के निर्माण या रचनाओं या धारणाओं के बारे में अवगत नहीं होते, जैसे कि एक ही कमरे में सोने वाले लोग अपने सपनों में एक दूसरे के युद्ध की चीखें जानते ही नहीं होते। बाद में उन्होंने कहा कि उन्होंने अनगिनत ब्रह्मा, विष्णु और रुद्रों को देखा। उन्होंने कई वशिष्ठों और कई रामों को देखा और समझाया कि जो कुछ भी है वह सब चैतन्य है।
इन ब्रह्मांडों में मैंने हजारों ब्रह्मा, विष्णु और रुद्रों को देखा। ये सभी चैतन्य में हैं, सब ये चैतन्य हैं और चैतन्य ही ये सब हैं, इसलिए चैतन्य के रूप में मैंने इस सब को देखा है। राम, जब आप किसी चीज को देखते हैं और कहते हैं यह ऐसा और ऐसा है, तो चैतन्य उस जगह पर वैसे ही चमकता है। हालांकि सच्चाई में यह चैतन्य खुद अपने आप में मौजूद है और वहां कोई ऐसा नाम और रूप मौजूद नहीं होता। यह चैतन्य का यही अंतरिक्ष या चैतन्य का यही स्थान सब जगह हमेशा मौजूद है और वही दुनिया कहलाता है। यह वस्तुओं का अनुभव, जिसे हम उस वस्तु के ज्ञान कहते हैं, ही अज्ञान या मोह है। मैंने देखा कि सत्य दूसरी ओर यही चैतन्य का अंतरिक्ष या चैतन्य का यही स्थान मौजूद है। ज्ञानी बुद्धि के साथ मैंने सभी इसके संबंध में अंतिम सत्य का अनुभव भी किया। यही सब शुद्ध अविभाज्य अनंत चैतन्य है। अस्तित्व के अनुभव की प्रकृति के कारण मैंने इसमें अनगिनत वशिष्ठों, अनगिनत युगों और विश्वचक्रों को देखा और कई ऐसे युग जिनमें राम महाराज थे। जब विभिन्नता का अनुभव होता है तब ये सभी उत्पन्न होते हैं। जब सत्य का अनुभव होता है तब ये सभी शुद्ध अविभाज्य अनंत चैतन्य के रूप में देखे जाते हैं। अनंत में बेशक कोई नाम और न कोई रूप है जिसे यह विश्व या सृजन कहा जा सके, और इसलिए उन्होंने यह निष्कर्ष निकाला है कि सब कुछ माया है। हमें कुछ भी पता है वह परम सत्य नहीं है। सभी ब्रह्मांड अपने अपने सत्य के होते हैं। एक सत्य ही है, सबका स्रोत ब्रह्मन है। ब्रह्मन ही ब्रह्मन के रूप में मौजूद है।